कि कि आज कि आपकी कि ऋपक fence ब էने शथे आज है आपको मैंने किर आपको क्तरण आई और जैसे कि आपका रहें इंपुट ओंपुट की सब्सक्uss तो अब हम इस IC में input voltage धूते हैं, तो यह हमारा input voltage आ रहा है, यह आ रहा है, यह रहा है, यह input, यह हो गया हमारा input voltage, यह हो गया हमारा input voltage, पहला हमारा clear हो गया, दूसरा अब हम को यहां दूना है, output voltage, तो यह output कहां से निकल रहा है, महला output line, जो भी इसकी output supply है, तो यह इसका output supply यह इसके आउपूट्स अपलाई है यहाँ पर इसको वुल्टेज मिलते है टू पॉइंट वुल्टेज डीक है और अगर तीसरा हमको जूड़ना है कमांड अब कमांड में देखना है कि इसमें आई टू सी है क्या नहीं है तो फिर क्या कमांड डी जा रही है कमांड तो हो नहीं चाहिए ना कुछ फ्रिक्वेंसी तो नहीं चाहिए ना उसको तो कमांड में क्या कमांड डी जा रही है तो यहाँ पर कमांड में हम देखेंगे को चिंटी अब हमारा यहां पर सेकंडरी एक्टिब वोल्टेज है अब उनको यहां पर ढोटाइड और आउटसाइड रिफ्रेंस कैपेसिटर यहां पर अगर हम जाएंगे यहां पर हमारा ग्राउंड यह देखेंगा यहां पर तो यह हमारा ground है reference capacitor जो इस IC को filter कर रहा है और यह हमारा ground है तो basically इसमें सब कुछ दिया हुआ है सब कुछ दिया हुआ है साइसी में हर आइसी में आपको यह सारी चीज़ा मिलेंगी मिलेंगी तो मैं फिर से बढ़ को explain करना चाहता हूं देखेगा यहां पर अगर हम बात करेंगे यह हो गया input यह हो गया output यह supply यह हो गई आपकी command अब क्योंकि यह audio frequency है यह आ रही है power ic to आपका यह आएगी आपकी speaker ic supply ठीक है और यह आपको आ रहा है इन signal इन signal command और यह आपका हो रहा है ground और यह आपका हो रहा है outside capacitor अबसीकली एक दो तीन यह आपका चार यह आपका पाच और यह आपका छे हैं ठीक है और इसमें यह चीज और बता रहा हूं यह जो capacitor लगया हुए है यह इसके nc है इसका कोई भी कुछ इस रोल काल नहीं है देखेगा यहां पर एक चोटी सी आइसी लगी हुई है अभी आइसी कौन से इसी है तो रहा इसको हम डिटेलिंग करेंगे यहां पर आपको एक motor आइसी लगी है देखो यह motor मतलब आपको एक आपको एक आपकी आपकी आइसी लगी हुई है यूटू जिरो यूटू वन जिरो थी तो यहां पर जाते हैं एक का यह आई सी यहां पर एक छोटी सी लगी हुई है इस पॉर में यहां पर मतलब आपको बैबिटर आई सी लगी हुई है ाल व are वहां वहां पर ठाहए 2 जाय जाए हैं तो इससी चीज दिया होगा है यह आपके इंपुट बोल्टेंज है इंपुट जोगी चार जार्ड जारहे हैं सब्सक्रूद के एकगशेर अब जRYक्टोní मतला कृशें पर इंसिगनल भेजा जा रहा है यह वाला इंसिगनल है आपका इंसिगनल कभ हमें और यह आउपट है और इस पर हमको जो वोल्टेज मिलेंगा वह वोल्टेज ना लखेगा इसका तो इसका फोटू खीच रख लिजेए भी आप लोग सब फोटू की चलो स्क्रीन सोट खीच अगर मुझे यह चेक करना है कि इस IC में यह जो आ रहा है सप्लाई देगेगा कि जो वोटर ड्राइथ की सप्लाई यह कहां से आ रही है अब देखो इसका सिग्नल कहता है कि यह जा रही है पर यहां पर इयएंड आते है défin입क लिए क्या होता है तो यह उसको बंद रधार करते हैं तो हम क्या कर रहा है हम इस प्लाई को ढूर रहे करेंगे और यहां पर जाकर लेंगे और नेस्ट करेंगे तो देखो यह आपका मौटर ड्राइब कहां से निकल रहा है तो देखते हैं यह आपका सीटी निकल रहा है और आपको पता ही है कि मौटरी नैंटी नैंट इन परसंट यह जो आपका यूवन वन-जीरोवन यह आपका सीप यह अपका सीपिव आई सी है कि जैसे हुआ बाइब करते हो तो आप हो यूजर हो यूजर ऑलवेज वर सिप्वल है तो यहां से डिस्पले को नौट करते हैं तो यहां से वोल्टेज वो वोल्टेज होता है 1.8 तुक्त यहां पर वोल्टेज अब लोग नोट कर लिए कि स्क्रीन सॉट ले लेना यहां पर चार वोल्टेज और यहां पर जो वोल्टेज होता है वह इतना व वड़ ऑप का आउप का अउप्ट वड़टेज है वह आप बाद इसके भीच में 3.3 प्रू नियुक्रा 5 ऋप्र सकते हैं पूरी यह को तर आगप धिस के साथ लगा हुआ कि हमें डिस्प्ले कर्यक्टर पर जाना है लाल कुल्स था सब्सक्राइब करें हैं कि को यहाँ पर यह पर माइक की सप्लाई है। पॉजेटीव नेगेटीव यह माइक की सब्सक्राइब हमेशा धान अगना में आपको एक चीज बता रहा हूं माइक में जो आपका पॉजिटिव होता है, जो पॉजिटिव होता है, उस सप्लाई पर है ना, एक आपको, यह आपका PMIC है, यह आपकी PMIC है, वहां से आपको एक रजिस्टर के तुरू, आपके P पर, एक 1.8 वोल्टेज आपको भेजा जाता है, और इसी को हम बोलते हैं, बा इस की सप्लाई, तो जो पॉजिटिव होता है, वो भी एक रिक्राइब का ओरियो सिकर्ड प्रिक्विंसी होती है, पर इसको जो वोल्टेज मिलते हैं, वो इस सप्लाई से मिलते हैं, यह आपको यह आपको उपन हो जाएगा, तो यहाँ पर सिर्व रिडिंग आएगी, पर वोल्टेज नहीं आएगा, पर हमको क्या चाहिए, रिडिंग प्लस वोल्टेज चाहिए, तो हमको यह रिजिस्टर ढूनना पड़ेगा, नहीं तो फिर पी एम पर काम करना पड़ेगा, यह आपका रिसीवर आईसी, अच्छा देखो, एक चीज और बता रहा हूँ, यह रिसीवर आईसी पर बता रहा हूँ, इसलिए क्योंकि मैं जब सैमसंग का एक सैट उठाओंगा अभी यहाँ पर, एम 40, तो उसमें रिसीवर आईसी भी लगी है, यहाँ पर रिसीवर आईसी नहीं है, यहाँ जैसे यहाँ पर मुझे यह मिल जाता है, यह रिसीवर के जस्त नीचे, यह रिसीवर हो गया, और इसके जस्त नीचे यह सप्लाई आपकी यह लगी हुई है, ठीक है, थोड़ा तो नोटिस करेंगे आप एक चीज, यह रिखो, पॉम्पनेंट बिल्कुल वैसे लगे हुए है, मैंने बोला ना कि PCP देखने का नजरिया बदलना है हमको, तो मेरे बाई, यह दो डायोड लगे हैं, यह एंची वाला केपिसेटर है हमारा यह दो पैलर में केपिसेटर और यह दो सीरीज में रजिस्टर अब यह सप्लाई लाइन कहां से आ रही है तो क्या कोई ऑडियो ऐसी लगी है या पावड ऐसी से आ रही है तो यहां पर राइट क्लिक टूल क्लिक टूल करेंगे यहां जाएंगे थे एंड्यटूल पर बापस आ जाएंगे एंड्यटूल क्यों क्विसकाने के लिए और यहां से यहां से आ कि यहां पर आप क्या लगा हुआ है क्या सप्लाई है इसके बारे में डेटेलिंग करते हैं यहां पर यह आपका एएरफोन जैक की सप्लाई है एएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए जो भी फॉल्ट आता है वो बेसिकली डिटेक्शन के पॉंट में सबसे ज़्यादा आता है जिसके बज़र से हैंग लोगों आजाता है यह कि आप बिल्कुल इसको दूर सकते हैं कि कहां जा रहा है कहां नहीं जा रहा है जितना आप दूरेंगे आपको पता चलेगा अपका नोलेज्ग बढ़ेगा पता चलेगा किسा किस इसी में जार रहा है किस इसी में नहीं जारे है अब बाजु में क्या है यह उसकी आगे की supply बता रहा है वो इसी की आगे की supply बता रहा है audio jack यह देखो यहां से अगर आप तुरह चीज नोटिस करोगे तो यह L1 यहां से यह R1 यहां से और यह आपको यह चीज यहां आ जाएगी बापस अब यह माइक की यह उसके माइक की supply अंटीना की सेम चीज अब यह देखो एक IC लगी हुई है यह आपकी IC जो लगी हुई है यह headphone receiver IC headphone IC आपकी अब यह IC किदर है तो यह IC को हम दूरेंगे यह U2201 हम यहां पर जाएंगे और लिखेंगे यह U22 यह हमारे है ना headphone के आसपास ही लगी होगी वन तो देखो यह IC यहां लगी हुई है और headphone अगर हम देखेंगे कि हमारा किदर है तो देखो यह headphone है हमारा तो नोटिस करोगे तो यह देखो इसी के पास में लगी हुई है इसके पूरे component यह लगे हुए है तो यह जो IC है यह आपकी headphone i-c है और लिए कॉप किसे यहां से जा रही है यह सप्लाई यहां यहां पर आ रही है यह input हो रही है तो यहां पर भी इस headphone IC में कामी नहीं कर रहा है, तो यह भी एक रीजन हो सता है, कि इसको BPH की line नहीं मिल रही हो, यह इसकी supply है, जो यहां से इंपुट हो रही है, और यहां पर यह इसकी output की supply कैसे इसमें पूली किसी मोडल में headphone connect आ गया, तो जैसे की कुछ मोडलों में PM में डिरकी होती है, तो उसमें PM में काम करना पड़ता है, और इसका जो पारेशन आइसी में दिरक आ तो हमें इसमें काम करना पड़ेगा नो, बिलकुल, और वाग इसमें आपको बगत असा सवाल ह पूछा इसको कैसे करेंगे कैने को माल लीजे यह आपका 1.8 का डिटेट्सन का पॉइंट है अब आपको यह पता करना है कि वह यह पावर में जा रही है कि किदा जा रही है तो अगर आप इसको ट्रेस करोगे तो अगर मैं इसका अगर मैं इसका कॉंप्रेंट भी अगर यह पर कोई भी इसके नहीं होती तो यह इसका मतलब यह है कि पीम पर काम करना पड़े काम करना परेंगेगा तो अब यह वाली IC का स्क्रीन सोट खीचे सब लोग यह वाली IC का स्क्रीन सोट खीचिए और इस वाली IC का स्क्रीन सोट से इसको समझे है और यह डियाग्राम जो है यह 5a का डियाग्राम है इसलिए मैंने यह डियाग्राम लिया पहलेक सलल डियाग्राम लेता हूँ इसके बाद में इ यह खीच लिया होगा तो अब मैं आगे बढ़ता हूं यहां पर